आज मैं आपके लिए ब्रेड से बनने वाले एक ऐसे नाश्ते की रेसिपी लेकर आई हूँ जिसे आप देखते ही बनाना चाहेंगे। ये बहुत ही टेस्टी है और बनाने में इतनी इजी कि आप इसे देखने के बाद तुरंत बनाना चाहेंगे। तो यहाँ हमने सबसे पहले कुछ ब्रेड की स्लाइसेस ले ली है और उनके हमने साइड जो है इस तरीके से कट कर दिए हैं। ये देखिए, और इन साइड को हम संभाल के रख देंगे। हेलो फ्रेंड्स, मैं Nidhi, मेरे चैनल hope with Nidhi में आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है। फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ सभी स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे और अपने अपने घरों में सेफ़ होंगे। तो फ्रेंड्स, आज मैं आप लोगों के लिए फिर से एक नया वीडियो लेकर आई हूँ। अगर वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करना मत भूलिएगा और अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बगल में जो बेल आइकन बन के आएगी उसको ज़रूर प्रेस कर लीजिएगा। इससे होगा क्या, जो हमारे लेटेस्ट वीडियोज़ होंगे उनका नोटिफिकेशन आपको पहले मिलेगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं वीडियो को। तो यहाँ पर हमने देखिए सारी ब्रेड के स्लाइसेस के जो हमने साइड जो है कट करके हटा दिए हैं और अब हम इन्हें क्या कर लेंगे, चार पार्ट में जो है चार भाग में डिवाइड कर लेंगे। ये देखिए इस तरीके से एक ब्रेड लिया और एक बार इस तरीके से कट लगाया और दो पार्ट हो गए इसके और फिर हम इस तरीके से एक कट और लगा देंगे। तो इससे चार पार्ट में एक स्लाइस जो है डिवाइड हो जाएगी। तो सभी ब्रेड को हम इसी तरीके से कट कर लेंगे। अब हम गैस ऑन करके एक पैन रखेंगे, उसमें थोड़ा सा देसी घी ऐड कर रही हूँ मैं यहाँ पे। आप यहाँ पे कोई भी ऑयल कुकिंग ले सकते हैं, आप जो भी कुकिंग ऑयल आप यूज़ करते हो। तो थोड़ा सा ही बिल्कुल घी लेना था और उसके बाद जो है ब्रेड की स्लाइसेस जो हमने कट की थी इस तरीके से इनको हम रख देंगे। गैस की फ्लेम यहाँ पे मीडियम टू हाई रखेंगे क्योंकि जल्दी से हमें क्या करना है, ब्रेड को इस तरीके से हल्का सा क्रिस्पी कर लेना है और थोड़ी देर बाद हम ऐसे ब्रेड के जो टुकड़े इनको पलट देंगे। साइड में थोड़ा सा घी हम इस तरीके से और कर दे रहे हैं जिससे दो दूसरी तरफ भी इस तरीके से इनमें थोड़ा सा ग्रीसिंग हो जाए और इनको हम देखिए हटा लेंगे। तो फ्रेंड्स, ये प्रोसेस बहुत जल्दी हो जाता है। आपको बीच में लगे कि गैस की फ्लेम ज़्यादा हाई है तो आप यहाँ पे मीडियम कर दें। फिर से हमने थोड़ा सा घी लिया है और उसके बाद इस तरीके से हम लगा देंगे। आप चाहें तो जो ब्रेड की स्लाइसेस हैं इनको ही ग्रीस करके ऐसे डायरेक्ट रख सकती हैं, लेकिन हमने पैन में ही थोड़ा सा घी लगा दिया है और हमने इस तरीके से सभी ब्रेड को जो है सेक लिए हैं। अब हम गैस में थोड़ा सा घी ऐड करेंगे। आप तेल कोई भी यूज़ कर लें। यहाँ पे हम दो चम्मच यहाँ पे ले रहे हैं घी और देखिए घी थोड़ा सा गर्म हो जाएगा जब, तब हम इसमें बाकी की चीज़ें ऐड करेंगे। तो सबसे पहले हम यहाँ पे आधा चम्मच जीरा यानी कि क्यूमिन सीड्स ऐड कर रहे हैं। हल्का सा ये चटकने लगेगा। उसके बाद हम यहाँ पे बारीक कटा हुआ लहसुन और थोड़ा सा ग्रेट किया हुआ अदरक यानी कि चॉप किया हुआ गार्लिक और ग्रेट किया हुआ अदरक। तो इस तरीके से हम दोनों चीज़ें ऐड करने के बाद थोड़ा सा इनको हम सौते कर लेंगे। उसके बाद फिर हम इसमें ऐड करेंगे अनियन। तो ये देखिए अनियन यानी कि प्याज, तो हमने इस तरीके से लंबा लंबा टुकड़ों में कर करके हमने पतला पतला प्याज भी ऐड कर दिया है।
तो इस तरीके से आप प्याज को भी इस तरीके से कट कर लें, बारीक बारीक लंबा लंबा कट करें। और ये देखिए इस तरीके से हमने प्याज को भी थोड़ा सा सौते कर लेना है, जिससे कि ये ब्राउन ना हो पाए, लेकिन हाँ इसका कलर थोड़ा सा चेंज हो जाए। तो थोड़ा सा हमने देखिए इसको चला दिया है और उलट पलट देंगे इस तरीके से, जिससे कि ये थोड़ा सा अच्छे से सिक जाए। और अब हम इसमें हमने यहाँ पे कुछ शिमला मिर्च बारीक कट करके ऐड किया था और थोड़ी सी गाजर, यानी कि कैप्सिकम और कैरेट। तो मेरे पास जो भी सब्जियाँ थी, आपके पास जो भी सब्जियाँ हो ऐड कर सकते हैं। और अब हमने थोड़ा सा चलाने के बाद में इसमें बारीक कटा हुआ टोमेटो यानी कि टमाटर ऐड किया है। साथ में एक चौथाई चम्मच हमने नमक ऐड किया है, जिससे सभी सब्जियाँ जल्दी से गल जाएँ और उनमें एक फीकापन भी ना रहे, सब्जियों में नमक तब तक अंदर से चला जाएगा अंदर तक। और देखिए हम इसको थोड़ा सा ढक के पकाएंगे लगभग एक से दो मिनट के लिए, जिससे कि सब्जियां थोड़ी सी सॉफ्ट हो जाएंगी। तो ये देखिए इस तरीके से सभी सब्जियां अच्छे से सॉफ्ट हो चुकी हैं। तो फ्रेंड्स आप यहाँ पे टोमेटो सॉस भी ऐड कर सकते हैं, लेकिन मैंने यहाँ पे फ्रेश जो है टमाटर उनकी प्यूरी ऐड की है, क्योंकि आजकल टमाटर तो खूब भर भर के आ रहा है। तो मैंने यहाँ पे इसको थोड़ा सा जूसी बनाने के लिए टोमेटो प्यूरी यूज़ की है। तो टोमेटो प्यूरी हम यहाँ पे थोड़ा सा पकाएंगे। आप चाहें तो यहाँ पे टोमेटो सॉस भी यूज़ कर सकते हैं, लेकिन मुझे टमाटर का पेस्ट थोड़ा सा ऐड करना ज़्यादा अच्छा लगा। और अब हम थोड़ा सा यहाँ पे लाल मिर्च का पाउडर ऐड करेंगे। आपको जितना तीखा पसंद हो उसके हिसाब से ऐड कर सकते हैं। और ये है थोड़ा सा मैगी मसाला, जो मैगी जो नूडल्स आते हैं उनके अंदर जो पैकेट में मसाला रहता है वो वाला है। आपके पास ये नहीं है तो आप पाव भाजी मसाला ऐड कर सकते हैं, वो नहीं ऐड करना चाहते तो किचन किंग मसाला ऐड कर सकते हैं, कुछ भी नहीं ऐड करना चाहते तो भी चलेगा। और उसके बाद वो मसाला मिक्स करने के बाद जो हमने ब्रेड की स्लाइसेस थी उनको जो हमने थोड़ा सा ऐसे बेक किया था, इनको हम क्या करेंगे अच्छे से मिक्स कर देंगे। तो देखिए, और अब हमने नमक ऐड कर दिया है। नमक थोड़ा सा हमने सब्जियों में पहले भी डाला, बाकी का हम जो है बाद में डाल रहे हैं। तो हमें ध्यान रखना है कि नमक कहीं ज़्यादा ना हो जाए। और अब हम इन्हें अच्छे से मिक्स कर लेंगे, जिसकी सभी मसाले जो है नमक वगैरह ब्रेड के स्लाइसेस में भी अच्छे से कोट हो जाए। तो यहाँ पर देखिए हमने थोड़ा सा पनीर ऐड किया हुआ है, ग्रेट किया हुआ। ये टोटली ऑप्शनल है, रखा हुआ मेरे पास तो मैंने सोचा चलो इसमें ऐड कर दें, अच्छा ही लगेगा। अगर आप नहीं ऐड करना चाहते तो बिल्कुल भी टेंशन की बात, बिना इसके ये रेसिपी बहुत ही टेस्टी लगेगी। ये मैंने बस ऐसे ही ऐड कर दिया। तो अब हम इसे अच्छे से मिक्स करेंगे। तो देखिए अच्छे से मिक्स हो गया है और थोड़ा सा जूसी रहेगा क्योंकि टोमेटो प्यूरी हमने यहाँ पे ऐड किया है, क्योंकि जो ब्रेड है वो थोड़ा सा मॉइस्चर एब्जॉर्ब करती है, तो इसलिए यहाँ पे प्यूरी ऐड किया है। लास्ट में हम थोड़ी सी बारीक कटी हुई हरी धनिया पत्ती यानी कि कोरिएंडर लीव्स थोड़ा सा ऐसे कट करके सर्व करेंगे। तो चलिए अब मैं इसको सर्व कर रही हूँ। तो फ्रेंड्स आप देख सकते हैं कलर कितना बढ़िया आया है। यहाँ पे किसी तरीके का कोई भी फूड कलर नहीं, कोई भी कलर वाली लाल मिर्च नहीं, बिना किसी कलर के ये रेसिपी का कलर आप देख सकते हैं कितना गजब का कलर आया है। और लास्ट में हम थोड़ा सा ऊपर से भी ग्रेट किया हुआ जो पनीर है उसको हम ऐसे डाल के सर्व कर रहे हैं। तो ये ऑप्शनल है। और देखिए ये रेसिपी खाने में बहुत ही टेस्टी है। बस आप एक बार इसको बनाइए। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक शेयर कीजिएगा, कमेंट कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तब तक अपना ध्यान रहिए रखिए, सुरक्षित रहिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you, thank for watching.